Hello friends, welcome to YouTube channel target achiever. तो फ्रेंड, आज हम Uttarakhand में ऐतिहासिक काल के बारे में अध्ययन करेंगे, उसके भाग चार का अध्ययन करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम इस video में बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट शेयर करने वाले जो Uttarakhand एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण, यानी कि जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं अक्सर क्वेश्चन, वो इस video में हम शेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम अपने पेज की तरफ। तो आज हम Uttarakhand में ऐतिहासिक काल का भाग चार पढ़ेंगे। तो हम पहले पॉइंट की तरफ चलते हैं कि Uttarakhand क्षेत्र में सिक्कों, अभिलेखों एवं ताम्रपत्रों के आधार पर क्या प्राचीन इतिहास को संग्रहित करने का प्रयास किया गया है। तो इतिहासकारों का कहना है कि सिक्कों, अभिलेखों एवं ताम्रपत्रों के माध्यम से यहाँ ऐतिहासिक काल का हमें बोध होता है, यानी कि Uttarakhand क्षेत्र में जो सिक्के, अभिलेख एवं ताम्रपत्र मिले हैं वो ऐतिहासिक काल का बोध कराते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि, कि पौड़ी के श्रीनगर में स्थित श्रीयंत्र टापू पर, अलकनंदा तट के श्रीयंत्र टापू पर नगर के चारों ओर चार शिवलिंगों की जो स्थापना है प्राचीन है। यानी कि इतिहासकारों का कहना है कि जो श्रीयंत्र टापू पर चारों ओर से जो शिवलिंगों की जो स्थापना की गई क्या ऐतिहासिक काल का बोध कराती है, यानी कि ये प्राचीन होने का बोध कराती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि पंवारकालीन लक्ष्मी नारायण मंदिर समूह में वैरागणा के पांच मंदिर, भक्तियाड़ा, गोरखनाथ गुफा, अलकनंदा तट पर जो केशव मंदिर जो है वो क्या है प्राचीन है, यानी कि जो पवारकालीन पवार काल में जो ये मंदिर थे, लक्ष्मण मंदिर, भक्तियाणा, गोरखनाथ गुफा, ये क्या ऐतिहासिक काल के बने हुए मंदिर थे, यानी कि जो ऐतिहासिक काल का बोध कराते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि पौड़ी के केशव राय मठ के द्वार पर शक संवत पंद्रह सौ सैंतालीस का लेख भी मिलता है कि पौड़ी जो पौड़ी में श्रीनगर में केशव राय मठ स्थित है उस पर क्या शक संवत का पंद्रह सौ सैंतालीस का लेख मिलता है। जो केशव राय मठ है वो के, केशव राय द्वारा स्थापित किया गया था। केशव राय जो मठ है वो केशव राय द्वारा श्याम शाह यानी कि पवार वंश के राजा श्याम शाह के शासनकाल में स्थापित किया गया था। किसके? श्याम शाह के शासनकाल में करीबन सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में ये करीबन श्याम शाह के शासनकाल में स्थापित किया गया था। और नेक्स्ट पॉइंट है कि श्रीनगर कुड़िंद नरेश सुबाहु की राजधानी थी, यानी कि जो पौड़ी में श्रीनगर स्थित है वो कुड़िंद नरेश सुबाहु की राजधानी थी। नेक्स्ट पॉइंट है कि अलकनंदा के दूसरे तट पर स्थित रणिहाट गांव का राज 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 राजेश्वरी मंदिर पंवारकालीन उत्कृष्ट वास्तुकला का उदाहरण प्रस्तुत करता है, यानी कि जो राज राजेश्वरी मंदिर जो है वो पंवारकालीन उत्कृष्ट वास्तुकला का उदाहरण प्रस्तुत करता है। जो राज राज राजेश्वरी देवी थी वो पवार वंश की भी कुल देवी थी, यानी कि जो राज राजेश्वरी देवी थी वो पवार वंश की कुल देवी थी।
नेक्स्ट पॉइंट है कि तराई क्षेत्र में स्थित काशीपुर नगर काशीपुर नगर आद्य ऐतिहासिक नगर गोविषाण के रूप में पहचाना गया। जो हमारा गोविषाण है वो आद्य आद्य ऐतिहासिक नगर गोविषाण जो है वो काशीपुर नगर के रूप में पहचाना गया है। नेक्स्ट पॉइंट है कि कनिंघम द्वारा किए गए सर्वेक्षण में यहाँ से चित्रित दूसरा मृदभांड प्राप्त हुए, यानी कि यहाँ पर मिट्टी के बर्तन उन पर चित्रकारी की गई है, तो उस पर चित्रा जो यहाँ मिट्टी के बर्तन जो मिले हैं उस पर क्या चित्रकारी की गई है जो कन्निंगम द्वारा कन्यम कनिंघम द्वारा सर्वेक्षण में खोजे गए हैं। हम नेक्स्ट पेज की तरफ चलते हैं हम अपने। तो हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं कि यमुना की सहायक अमलवा नदी के बाएं तट पर अवस्थित कालसी का प्राचीन नाम ऐतिहासिक काल में कालकूट व सुधनगर माना गया है। तो ऐतिहासिक काल में कालसी को किस नाम से जाना जाता था? कालकूट व सुधनगर नाम से। नेक्स्ट पॉइंट है कि मौर्य सम्राट अशोक के अभिलेख स्फटिक शिलाखंड पर अभिलेख के साथ हस्ती पाव के मध्य गस्ता में अंकित है, यानी कि जो अशोक के अभिलेख के अभिलेख के साथ स्फटिक शिलाखंड जो हमें मिला था उसे इस शिला को जो स्थानीय लोग चित्रशिला के नाम से जाना जाता है, इसे चित्रशिला कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि 1803 ईस्वी में श्रीनगर में आए विनाशकारी भूकंप से जो रघुनाथ मंदिर क्षतिग्रस्त हो गया था, तो उसका पुनः जो जीर्णोद्धार है वो दौलतराम सिंधिया द्वारा दान दिए दान दिए गए रुपयों से किया गया था। तो नेक्स्ट पॉइंट है कि केदारखंड में वर्णित गोस्थल एवं राजस्व अभिलेखों में गोथला जो है वो वर्तमान गोपेश्वर के नाम से जाना जाता है। तो केदारखंड में जो गोपेश्वर का नाम वर्णित है वो है गोस्थल नाम से, और जो राजस्व अभिलेखों में नाम वर्णित है वो है गोथला नाम से। नेक्स्ट पॉइंट है कि गोपेश्वर से गणपति नाथ द्वारा उसकी विजय का जो छठी शताब्दी का त्रिशूल अभिलेख हमें गोपेश्वर से मिलता है। कहाँ से? गोपेश्वर से मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि बारहवीं शताब्दी का अशोक चल का अभिलेख, यानी कि अशोक चल का जो लेख है वह भी गोपेश्वर से ही मिलता है, जिसकी लिपि क्या है हमारी शंख लिपि है, जिसमें शंख लिपि का उपयोग किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है कि बाड़ाहाट यानी कि वर्तमान उत्तरकाशी, जिसका प्राचीन नाम के उत्तरकाशी का प्राचीन नाम था हमारा बाड़ाहाट, जो ऐतिहासिक काल में किस नाम से जाना जाता था हमारा उत्तरकाशी बाड़ाहाट से। और केदारखंड में स्वामी काशी के नाम से इस स्थल का वर्णन किया गया। तो केदारखंड में किस किस नाम से? स्वामी काशी नाम से उत्तरकाशी का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ आते हैं कि उत्तरकाशी के लक्षेश्वर मंदिर से राहुल सांकृत्यायन के द्वारा सर्वेक्षण में वहाँ से उन्हें अलंकृत इष्टिकाएँ मिली, यानी कि उन जो उत्तर उत्तरकाशी का लक्षेश्वर मंदिर है वहाँ से अलंकृत इष्टिकाएँ मिली हैं। तो हम अपने नेक्स्ट पेज की तरफ चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि शक संवत के आधार पर 1214 ईस्वी में बैजनाथ लेख जो है वो बागेश्वर के लक्ष्मी नारायण मंदिर से मिला है।
कहाँ से? लक्ष्मीनारायण मंदिर से मिला है। नेक्स्ट पॉइंट है कि अल्मोड़ा के कोटकी माई मंदिर से चंद राजाओं के ताम्रपत्र भी मिले हैं। जो अल्मोड़ा में स्थित कोटकी मन कोटकी माई मंदिर है, वहाँ से चंद्र राजाओं के ताम्रपत्र मिले हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि द्वाराहाट को कत्यूरों की पाली पछाव शाखा की राजधानी कहा जाता था। यानी कि जो अल्मोड़ा में पाली पछाव शाखा है वो क्या कत्यूरों की राजधानी कहलाती थी या मानी जाती थी। कत्यूरों की राजधानी जो इतिहासकारों ने मानी है वो पाली पछाव मानी है। नेक्स्ट पॉइंट है कि चंपावत को चंदों की प्राचीनतम राजधानी के रूप में भी जाना गया है। तो इतिहासकार जो कहते हैं कि जो ऐतिहासिक काल की जो चंद चंदों की राजधानी तो वो क्या थी? चंपावत थी। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। तो फ्रेंड्स, चैनल को video को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड्स, मिलता है हम अपनी नेक्स्ट video में।